Class two subject science lesson nine safety rules सुरक्षा नियम। आइए इस पाठ में हमें किस किस टॉपिक पर पढ़ना है वह जानें। घर, खेल के मैदान, सड़क, तैराकी करते समय, यात्रा करते समय, अन्य सुरक्षा नियम, स्कूल में। सुरक्षा का मतलब है खुद को किसी भी तरह के नुकसान से बचाना। दुर्घटनाएँ कहीं भी और किसी भी समय हो सकती हैं। लापरवाही से दुर्घटना हो सकती है। सावधान रहने के लिए हमें कुछ सुरक्षा नियमों का पालन करना होगा। वे हमारी सुरक्षा के लिए हैं और दूसरों की भी। आइए करें, दिया गया ट्रैफिक सिग्नल का तस्वीर में रंग भरें। लिए जाने की ट्रैफिक सिग्नलों में दिए गए रंग का क्या मतलब होता है, वह हमें किस चीज़ का संकेत देता है। लाल बत्ती का मतलब है रुकें। पीली रोशनी का मतलब है इंतजार। हरी बत्ती का अर्थ है जाओ। घर पर हमें नुकीली वस्तुओं या आग से नहीं खेलना चाहिए। हमें बिजली के उपकरणों को नहीं छूना चाहिए। हमें खिलौनों को फर्श पर नहीं छोड़ना चाहिए। हम उन पर फिसल सकते हैं और खुद को चोट पहुंचा सकते हैं। हमें घर के अंदर आउटडोर गेम नहीं खेलना चाहिए। हमें अलमारियों और खिड़कियों पर नहीं चढ़ना चाहिए। हमें खुली छत पर या पानी की टंकी या कुएं के पास नहीं खेलना चाहिए। तारांकन हमें स्क्रीन के बहुत करीब बैठकर टेलीविज़न नहीं देखना चाहिए या कंप्यूटर पर गेम नहीं खेलना चाहिए। आइए जाने रास्ते पर चलने का सही नियम। हमेशा फुटपाथ पर चलें। हमेशा सड़क के बाईं ओर चलें। सड़क पर कभी भी दौड़ें या खेलें नहीं। जेब्रा क्रॉसिंग पर ही सड़क पार करें। जब आप जेब्रा क्रॉसिंग पार करें तो यातायात रुकने का इंतजार करें। सड़क का प्रयोग करते समय सदैव यातायात संकेतों का पालन करें। ज्ञान बक्सा। जेब्रा क्रॉसिंग सड़क पर बनी चौड़ी सफ़ेद पट्टियां होती हैं जो क्रॉसिंग के लिए होती हैं। आइए जानें यात्रा करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। बस का इंतजार करते समय एक लाइन में खड़े रहें। चलती बस में न चढ़ें और न ही उतरें। कभी भी सिर और हाथ खिड़की से बाहर न रखें। गाड़ी चलाते समय ड्राइवर को परेशान न करें। पार्क किए गए वाहन के पीछे खड़े न हो या न खेलें। फुटबोर्ड पर खड़े होकर यात्रा न करें। आइए जानें विद्यालय में हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन सी काम हमें नहीं करना चाहिए। हमें अपना पहचान पत्र हमेशा लटका कर रखना चाहिए। कक्षा में बेंचों पर न दौड़ें और न कूदें। सीढ़ियाँ धीरे धीरे और एक पंक्ति में चढ़ें और उतरें। कक्षा समय के दौरान स्कूल से बाहर न जाएं। तारांकन हमें अपने विद्यालय में सदैव सुरक्षित रहकर खेल खेलना चाहिए। खेल के मैदान में तारांकन हमें हमेशा निष्पक्षता से खेल खेलना चाहिए, धोखा नहीं देना चाहिए और एक दूसरे को धक्का नहीं देना चाहिए। हमें पार्क और खेल के मैदान जैसी सुरक्षित जगहों पर खेलना चाहिए। झूले पर सावधान रहें। स्विंग सपोर्ट को पकड़ें। ज्ञान बक्सा। जमीन पर पड़े कांच के टुकड़ों या नुकीली वस्तुओं से सावधान रहें। तैराकी करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए आइए जानें।
तारांकन हमें स्विमिंग पूल में अकेले नहीं तैरना चाहिए। स्विमिंग पूल में हमेशा किसी वयस्क के साथ जाएँ। भोजन के तुरंत बाद न तराएँ। तारांकन यदि आप ठीक से तैरना नहीं जानते तो स्विमिंग ट्यूब का प्रयोग करें। आपको कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति को पानी में धक्का नहीं देना चाहिए या खींचना नहीं चाहिए। आइए करें, पुस्तक में दिए गए चित्र को देखें और सही गतिविधि पर निशान लगाएँ। अन्य सुरक्षा नियमों के बारे में भी कुछ जानें। जानवर या आवारा कुत्तों को न छेड़ें। सोते समय अपना चेहरा न ढकें। यदि आपको स्कूल में चोट लगती है तो अपने शिक्षकों को रिपोर्ट करें। ऐसे फल या पत्ते न खाएँ जिनके बारे में आपको जानकारी न हो। जब आपके किसी साथी को चोट लगती है तो आप किसी बड़े के आने से पहले प्राथमिक उपचार दे सकते हैं। घर के अंदर पटाखे न फोड़ें। ज्ञान बक्सा। किसी डॉक्टर या बुजुर्ग के आने तक किसी घायल को दी जाने वाली पहली सहायता प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है।